मुसलमान कर्नाटक में इनकी फितरत से पूरी तमाम चीज़ से इनको बद्दुआ करने के अलावा इनको वोट करने कोई मुसलमान कर्नाटक में तैयार नहीं है। फैज़ अकेला उनका बेटा है, दौलत अकेली उनकी किंगडम है। उनके पास पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है? जेडीएस है। क्या अपने कांग्रेस के अलायंस में है, कांग्रेस में जमे हैं? नहीं, अपने CM Ibrahim के नाम से एक पॉलिटिकल पार्टी बने है। क्या बनाएंगे तो कब बनाएंगे, क्या नाम से बनाएंगे, क्या डायरेक्ट इंडिया में जमेंगे, क्या नहीं अभी दूसरे चीज में करेंगे? लोगों को गुमराह कर रहे हैं।
जी सर, आज जेडीएस के एक्स प्रेसिडेंट CM Ibrahim ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इस बारे में आपका क्या क्या राय है सर?
आपके माध्यम से सुना मैं अपने CM Ibrahim साहब का 11 तारीख को कोई जॉइंट मीटिंग कर रहे हैं, बुला रहे हैं। यानी इंडिया जो एक आम यूनिटी बनी है पॉलिटिकल पार्टी में, उसका सपोर्ट है उनका। जब कांग्रेस में एमएलसी बनाए गए, कांग्रेस में अपोजिशन लीडर की सीट की कुर्सी की मांग करे, और उसके बाद जो कांग्रेस के जेडीएस के प्राइम मिनिस्टर देवगौड़ा जी के साथ अपनी हुकूमत संभाले, उस टाइम पे कांग्रेस के टाइम पे क्या करे, मुसलमानों को क्या करे, मुसलमान इनसे क्या चीज की तलब किए, उन्होंने क्या करे, और मुसलमान में कितने मुसलमान को लीडर बनाए, कितने घरों में कितने कारपोरेटर और कितने एमएलए कहां से बने, CM Ibrahim कैंडिडेट बना के कितने एमएलए जीते थ्रू आउट इंडिया, और कितना डेवलपमेंट करे, कितने इदारे बने, कितने आज तक नहीं बोले आज भी। और अब अगली दिसंबर 11 तारीख को भी इन्हें बोलना चाहिए कि भाई कांग्रेस इंडिया में जमेंगे तो कौन इंडिया में एमएलसी पद अपना वापस दे के बीजे जेडीएस से क्या डील हुआ था, कितने पैसों की डील हुआ था, कौन सी कुर्सी की डील हुआ थी, क्या चीज के लिए वो अपना इंडिया की पार्टी छोड़ के अपने जेडीएस की सदारत लेके और फिर भी इसमें मुसलमानों के चेहरे बगैर बताए, मुसलमानों के लिए बगैर वादा करे, मुसलमानों के हकूक के लिए। जब मैं खादरिया मसाज मसाजिद में जब मेरा भी मैं उनसे मांग किया, मेरा रिक्वेशन था, एक चीज के ऊपर किया था, एमजे अली खान साहब के हाँ। मेरे दोस्त थे उन्होंने, उनके जनाजे में दुआ के लिए जब मैं शामिल हुआ था तब उनको बताया कि भाई जनाजे में आप भी जनाजे में जाएंगे, आपकी रौनक चाहिए तो रौनक के लिए जितनी मुसलमानों की दौलत छुपा के रखा है तुम्हें बाहर लाइए। और मेरे पास आपके दस्तावेज हैं और मेरे पास आपका कॉलेज के हैं, मद्रास के हैं, तमिलनाडु के और दूसरे ट्रस्ट के हैं, और जितने भी दुबई से, शायद अबू धाबी से जितने भी आपके बेटे फैज साहब को जो मालिक बना के रखे हैं, प्रिंस बना के रखे हैं, इतनी चीज भी मुसलमानों को वापस दे दो। आपका और मेरा टाइम ज्यादा नहीं है, बहुत कम है। रौनक आज ही कम हो जा रही है, आपकी सूरत पे रौनक नहीं है, वो मेरे सूरत पे भी वही होगी। मगर जनाजे का खैद करेंगे, वो चीज जनाजे में खैद होना है। वो रौनक का मैं पूछा तो मुझे घुमा फिरा के आप किए, तो आपको दुआ या बददुआ अल्लाह का उसी टाइम पर हो गया, उसी जनाजे में, वो जनाजे के साथ ही हो गया। ये तो कर्नाटक की पब्लिक जान रही है। वहां से कितने हद तक आप की तरक्की हुई और कितने हद तक आप गिरे हुए हैं। पब्लिक कर्नाटक का 140 लाख मुसलमान एक टाइम पे मुसलमान के साथ जाते हैं, बाद मुसलमान को छोड़ देते हैं, बाद हुबली के अब एक स्वामी के साथ जाते हैं, उनको छोड़ देते हैं। आप कहाँ खड़े हैं? आप किसी किसके साथ खड़े हैं वो तो बोलिए। आप यानी देवेगौड़ा जी के साथ खड़े हैं, कांग्रेस के इंडिया के साथ खड़े हैं। आज का ऐलान 11 तारीख का ऐलान इंडिया का है, तो शर्म आपको नहीं, वो कांग्रेस को होना चाहिए, वो इंडिया को होना चाहिए, वो इंडिया की ग्रुप को होना चाहिए। आप जैसे लीडर किसको लेके, क्या देवेगौड़ा को लेके जा रहे हैं, क्या नहीं कुमार स्वामी को लेके जा रहे हैं, नहीं मुसलमानों को लेके जा रहे हैं, किसको लेके जा रहे हैं, नहीं क्या कांग्रेस में जा रहे हैं? क्यों यही घुमाना, यही फिराना, यही तरीके से कंफ्यूज करना। उसी दिन आप वो जनाजे के सामने भी वही करे थे, मुझे यही करे थे, यही मैं आपसे मांग के आता, मेरी विनती थी आप लोगों को कंफ्यूज मत करो, मुसलमान को मुसलमान बोलो।
सर ये जब।
आप जो बात आप लिया है देने का सीखिए। आप जब करना है वो जो करते हैं करना है, बहुत कम उम्र है, यानी मेरी पचपन साठ साल के अंदर है, तो ये चंद घंटे महीनों की जिंदगी है, सालों में ज्यादा नहीं है। आपके आप खुद ही बोले दो साल के पहले के भाई सत्तर के ऊपर हो गए, तो आप कितने सौ साल जिएंगे आपको ही पता है। तो मेरी मांग को ठुकराए आप। आप जनाजे के सामने झूठ बोले, जनाजे के सामने अल्लाह के सामने वादा गलत किए तुम्हें। ये चीज का जब हो रहा है आपके ऊपर, ये चीज की बेबुनियाद जो आप आज बात कर रहे हैं इंडिया और अलायंस फला, तो मुसलमान कहाँ है आपके साथ? कौन सा मुसलमान खड़ा है आपके साथ? कौन सी फैमिली खड़ी है? है आपकी फैमिली जबरदस्त, आपकी फैमिली प्रिंस के औलादों में है, प्रिंसेस आपके बच्चे हैं, वो खुद आपको वोट करने के लिए हैं क्या आपके साथ? आपके बच्चे क्या इधर है, क्या नहीं अबू धाबी में है, शारजा में है, क्या दुबई में है? क्या नहीं आपके नाम से वोट करने के लिए कर्नाटका में दो सौ चौबीस, दो बीस और चौबीस के इलेक्शन में खड़ेंगे क्या लोकसभा में? कौन है? क्या गुमराह कर रहे हैं आप? जो जबान आपकी मुसलमान की शरीयत की हदीस की रोशनी में सहाबियों से हम वादा किया था कि भाई हम ऐसा ही बात करना है, हम दे देंगे हर चीज, अल्लाह हमना जो देगा वो लेंगे। आप देने की बात नहीं करें, जबान खोले तो आप झूठ को दूसरे तरीके से घुमा के बात करके आज कांग्रेस को शर्मगार, शर्म की चीज जब आप कराना चाहते हैं तो, तो उस टाइम पे आप एमएलसी के लिए कुर्बानी क्या चीज के लिए दिए, क्या दौलत के लिए दिए, कितना पैसा लेके दिए, आज क्या पैसे की बात हो रही है? इंडिया में जाके लोकसभा में राहुल गांधी को आप प्राइम मिनिस्टर बना दे या जो दूसरों को जो बना दे, आप ही खुद डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन जाए, तो डील क्या है? पब्लिक को बोलना है। गुमराही करने से, गुमराह करने से मुसलमान आपके घर में, आपके पड़ोस में नहीं है आपको एक भी वोट करने के लिए। इब्राहिम साहब,
क्या कौम को गुमराह कर रहे हैं क्या इस तरह की मीटिंगों से?
नहीं, कौम समझ चुकी है, कौम का हद पार हुआ है ना। कांग्रेस करने से कौम अब वो रास्ते पे आएगी ना। इनको तकरीबन कांग्रेस नहीं है कर्नाटक में, क्योंकि ये जो अभी नया यूनियन, नया अलायंस, यूनिटी अभी बनी है छः आठ महीने से, मगर ये लोग इनको जो इब्राहिम साहब को पचपन साल से, उनके पंद्रह साल की उम्र से कर्नाटका की पब्लिक, हिंदुस्तान की पब्लिक इनके पंद्रह साल से देख चुकी है। पचपन, फिफ्टी एट ईयर्स इनके ऊपर चुके हैं। You know जो भी बात करते हैं, ये एक बात का बीस तर्जुमा हर कर्नाटका के मुसलमानों के पास है, उन्हें गुमराह नहीं कर पाते हैं। उनके बाद आज सियासत के नाम, सियासत में फितरत जो है वो शिकार है। तो ऐसे चंद मुसलमान लीडर बाकी हैं, तो वो जो चीज से मुसलमान बाहर पड़े हैं, जो आप चाहिए, जो पुराने कौन से भी मुसलमान लीडर अपनी फितरत बताएंगे, फितरत को जान के रखा है कर्नाटका के पूरे मुसलमान, इनको फितरत के लिए आज बिकेंगे नहीं, इनके फितरत के लिए इनके बात को मान के इंडिया को जिताना, कांग्रेस को जिताना, एक जीत हासिल करके एक तमाम चीज के ऊपर इनके कई सौ रुपया का, कई हज़ार रुपया, यानी इसका मतलब हज़ार पाँच हज़ार करोड़ का डील करना, हिंदुस्तान में को बेचना, वो अपना ये करना, वो तमाम चीज़ ये मासूम मुसलमानों के नाम से करना, वो टाइम CM इब्राहिम को जैसा उनकी उम्र चढ़ी है, जैसी उनकी उम्र ख़त्म हो रही है, ऐसा मुसलमानों के ख्यालों से इन्हों उठ चुके हैं सीएम इब्राहिम कर्नाटका की सियासत से।
CM Ibrahim साहब खुद अपने बेटे को एमएलए नहीं बना सके, क्या ये एमपी इलेक्शन में कुछ क्या रोल करेंगे?
नहीं, उनकी जो ताकत, उनको जो अल्लाह हिदायत दिया, गलत रास्तों में जाने अल्लाह हिदायत दिया। मुसलमान को पकड़ते हैं अल्लाह के नाम से, मुसलमान के पास आते हैं शरीयत के नाम से, तो कोई एक बच्चे को, कोई एक मुसलमान को पूरी कर्नाटक 224 कॉन्स्टिट्यूंसी में सही एक मुसलमान को अपना भाई, अपना बच्चा समझे नहीं, अपने खास बच्चे फाइज इब्राहिम को उन्होंने करे, उन्होंने गिड़गिड़ा के रोए, और रोने में उनका जो क्या तरकीब थी, फितरत क्या थी, अल्लाह को उस ज़माने के उस मट्टी के वली अल्लाह को भी पता चला कि भाई इनकी दौड़ नहीं तो दूसरों के दूसरों के भाई, दूसरों को भाई मुसलमान को नहीं समझा, दूसरों के बच्चे को अपना बच्चा कभी नहीं समझा इन्हों, इसकी सज़ा इन्हों जिंदे रहे तक मिलेगी। मुसलमान कर्नाटक में इनकी फितरत से पूरी तमाम चीज़ से इनको बद्दुआ करने के अलावा इनको वोट करने कोई मुसलमान कर्नाटक में तैयार नहीं है। फैज़ अकेला उनका बेटा है, दौलत अकेली उनकी किंगडम है। डील करेंगे पैसों की, हुकूमत की, वो अपने आप CM इब्राहिम साहब अपने पचहत्तर साल से चंद सालों के लिए करना जो चाह रहे हैं, तो इन्हों कितने खुद गर्ज हैं पब्लिक जानती है। पब्लिक में CM इब्राहिम करके मुसलमानों में जो अभी आज सूचना उनकी कितनी हद तक इंसानियत है CM इब्राहिम साहब की, अब उन्हें जानते हैं। उनके पास पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है, जेडीएस है क्या, अपने कांग्रेस के अलायंस में है, कांग्रेस में जमे हैं, नहीं अपने CM इब्राहिम के नाम से एक पॉलिटिकल पार्टी बने है, क्या बनाएंगे तो कब बनाएंगे, क्या नाम से बनाएंगे, क्या डायरेक्ट इंडिया में जमेंगे, क्या नहीं अभी दूसरे चीज में करेंगे। लोगों को गुमराह कर रहे हैं, खाली डील चार लफ्ज के लिए डील करना चाहते हैं। मुसलमानों के सरों को, मुसलमानों के सर के ताज को रखे, यानी गिरवी रखे डील कर रहे हैं। वो गिरवी जो रखी गई है मुसलमानों के सर के ताज, कभी उसको वापस लाने की कोशिश नहीं करेंगे। मुसलमानों की इज्जत उधर दफन हो जाएगी।
सर, जेडीएस के जो फर्स्ट टाइम में जो प्रेसिडेंट है मुस्लिम कम्युनिटी को बुला को ना बात करे ना ये करे, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है सर?
बात करो या नहीं, उनको वो नहीं है, गुमराही तो करे। अब आज जो बोल रहे हैं, आज एक मीटिंग रखे, पिछले दो महीने के पहले थी, और आ, आने वाले 11 तारीख दिसंबर में क्या है, गुमराही के सिवा कुछ नहीं है। राहुल गांधी का हाथ पकड़ के लाइए, अरे भाई लाइए, मेरा लीडर है। सोनिया जी के हाथ पकड़ के लाइए, हाँ मेरी लीडर है, मेरी बहन है, मेरी माँ है, बोलिए। नहीं देवगौड़ा को लाइए, नहीं अपना झंडा उठाइए, अपना जो नाम का, जात का, अपनी ताकत का, अपने हुनर का, अपनी then का झंडा उठाइए, कुछ भी नहीं है। तो इनकी दौलत है, इनके कारखाने हैं, इनके इदारे हैं, इनका सीएम ये है, इनके कॉलेजेस है, वहां पे खड़ेंगे, उनकी दौलत से वहां पे लोगों को, जैसे आ, हर जगह पे हैदराबाद में भी आयशा आरामी होती है, ब-, अपने बंगलों में दौलत का खाने डालते हैं, ऐसा आप लोग डालने से मतलब नहीं है। तो क्या पार्टी से उन्होंने करते हैं, क्या नाम से करते हैं, क्या देवगौड़ा जी को हाथ मिला के काम करते हैं, क्या नहीं कुमार के साथ करते हैं, क्या अपना झंडा लगाते हैं। जो कानून में एक बात साफ सुथरा है, जो देश का प्रेसिडेंट है, जो पार्टी बनाया है, उसको पार्टी के कितने जनरल सेक्रेटरी को साइन करेंगे, अपने निकालेंगे, ये चीज़ है। नेशनल प्रेसिडेंट तो जेडीएस के CM इब्राहिम कभी भी नहीं थे, आज वो पावर नहीं है। आज कौन से पावर से, क्या चीज़ से, कौन से लोगों को क्या रेजोल्यूशन पास करके निकालेंगे, तो ये जो चीज़ बच्चे भी समझने की बात है। मुसलमानों में इतनी इमेच्योरिटी और इतनी कमज़ोरपन नहीं है सियासत को नहीं समझने का। तो उनको जो निकाला गया, क्या नहीं निकाला गया, मेरे हिसाब से मुसलमान को ये बोलना चाहता हूं कि वे आज भी जेडीएस में है, उनको निकालेंगे नहीं, तो जेडीएस की बात करना। आलम पाशा आज तक सियासत का नाम अपने जिंदगी में नहीं रखेंगे, क्योंकि चाहे ना वो अपनी सोनिया से, ना देवेगौड़ा से, ना सिद्धरामैया से, ना मोदी से, ना दूसरों से किसी का सिक्का लेके किसी के हुकूमत में किसी की बात अपने जनाजे तक करने की उम्मीद और ख्वाहिश नहीं रखा है, तो इसलिए नहीं है। तो आप भी अपना रकम बताइए, आप रखते हैं देवगौड़ा का चीज रखते हैं, उनकी लुंगी लेके आप बैठते हैं, वही मेरा है, यही लुंगी मेरी है, तो बोलते हैं उसका मालिक मैं हूं। तो ये तमाम लोगों को यानी आप लॉ कॉलेज चलाते हैं, आप एक करते हैं, आपकी इल्म छोड़िए, कानून क्या है लोगों को समझाने का नहीं, लोगों गुमराह नहीं होंगे।
आप कर नहीं सकते हैं। आप देश के पचास हजार आदमी को बुला लिए कर्नाटक में जेडीएस के नाम से, सुप्रीमो जो है देवगौड़ा के साथ ही आप साइन करेंगे इंडिया के साथ। आप ऐलान करना गलत कानून है, गैर कानून है। जितनी जिंदगी आपकी पचहत्तर साल गुजारी है लोगों को कंफ्यूज करके लोगों को बेवकूफ बनाने की वो साजिश, लास्ट साजिश हो रही है आपके साथ।